नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। प्रशांत किशोर की jan suraaj की कल्पना आज सच्चाई में बदल गई। जी हां, jan suraaj पार्टी का आज विधिवत गठन हो गया। प्रशांत किशोर ने पटना के वेटनरी कॉलेज ग्राउंड से इसका ऐलान किया और कहा कि चुनाव आयोग से भी उन्हें इसकी हरी झंडी मिल चुकी है। उन्होंने चुनाव आयोग का लेटर भी लोगों को दिखाया। यही नहीं, प्रशांत किशोर ने कई बड़े-बड़े दावे किए, जैसा कि वो करते आए हैं। बिहार की जनता की तकदीर बदलने के साथ ही तस्वीर भी बदलने की बात की, लेकिन कड़वी सच्चाई ये दिखी कि Prashant Kishor Patna veterinary college ground को भर नहीं पाए और आधा से ज़्यादा ग्राउंड में कुर्सियां खाली रही। हालांकि सड़कों पर भीड़ दिखी, बड़ी संख्या में लोगों का समूह दिखा, लेकिन वेटनरी कॉलेज ग्राउंड खाली रहा। हम बात करते हैं सीनियर जर्नलिस्ट संतोष जी से और समझते हैं कि करोड़ों रुपए खर्च करने के बावजूद आखिर Prashant Kishor veterinary college ground भरने में क्यों कामयाब नहीं हो सके। संतोष जी,
देखिए, मैंने तो पहले ही बताया है कि पैसे के बल पर की गई राजनीति ज़्यादा दिन सफल नहीं होती है। धन बल और बाहुबल की एक लिमिटेशन है, मतलब कि वो लिमिट है, उससे आगे नहीं जा सकते हैं लोग। पैसे के बल पर वोट खरीद सकते हैं कुछ लोगों का, लोगों को लालच दे करके, पटना घुमाने का नाम ले करके, खिलाने पिलाने का नाम ले करके आप कुछ देर के लिए मन भटका सकते हैं, लोगों को ला सकते हैं, लेकिन स्वतः स्फूर्त जो भीड़ होती है वो तो लालू प्रसाद और लोकनायक जयप्रकाश नारायण, यही दो है कि जो कि स्वतः स्फूर्त भीड़ आई थी दोनों के जेपी आंदोलन में और लालू जी की गरीब रैला में। और प्रशांत किशोर पांडे देखा जाए तो व्यापारी है, व्यापारी है, पैसे का लालच दे करके कर सकते हैं। और पांडे जी ने बड़े-बड़े दावे किए थे कि भाई ये कर देंगे, इतना भीड़ जुटेगा, ये होगा, भौचक रह जाइएगा, किसको अध्यक्ष बनाएंगे। मुझे लगता है कि बस उनकी जो रणनीति है, मुझे लगता है कि मोदी जी की तरह है, सोचते हैं वो कि सिंगल बस उनका हो, दूसरा कोई ना हो। आप देखते होंगे पूरा बैनर पोस्टर कहीं भी जैसे नरेंद्र मोदी कहीं जाते हैं तो उनके अलावा किसी का नहीं रहता है। तो प्रशांत पांडे का भी देखिए कि हर जगह केवल बस प्रशांत किशोर पांडे का फोटो है, बाकी कहीं नहीं, मंच कोई नहीं।
कोई नहीं।
जितना बैनर पोस्टर कहीं भी देख लीजिए, प्रशांत किशोर पांडे के अलावा कोई नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो केवल वही बोलेंगे। आज दो चार लोगों को बोलने का मौका उन्होंने दे दिया। आप आश्चर्य कीजिएगा, मुनाजिर हसन जैसे बड़े सम्मानित लीडर, जो कि बिहार में बरसों मंत्री रहे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे, लालू और नीतीश जी के खास रहे, वो बड़ी उम्मीद से उनके पास गए थे। मतलब उनकी पूछ तक नहीं है, उनको किनारे करके रखे हुए हैं। तो किस मुंह से पैसे के बल पर वो चाहते हैं कि बस मार्केटिंग, कोई साबुन और सर्फ बेचने का तो नहीं बिहार है। आप टीवी, फ्रिज, साबुन, तेल मार्केटिंग करके प्रचार से बेच सकते हैं, लेकिन वो बेचने का भी एक लिमिट होता है। आप साबुन तेल अच्छी क्वालिटी रहेगी तो आप प्रचार करके बेच लीजिएगा तो आगे मार्केट में जाएगा, लेकिन क्वालिटी अच्छा नहीं रहेगा तो कहाँ तक टिकिएगा। तो प्रशांत किशोर पांडे जी की क्वालिटी तो कुछ खास है नहीं, वो तो पैसा लेकर काम करते हैं। और भीड़ की बात है जहाँ तक, तो ऐसा नहीं है कि भीड़ नहीं थी, पैसा के दम पर जितना लाया जा सकता था उतने लोग आए थे। मतलब काफ़ी संख्या में गाड़ियाँ थी, बस आए थे, बस से लोगों को लाया गया था।
जी जी।
मतलब अनीसाबाद एरिया जाम था और शाम के समय तो अभी सब पटना जाम ही हो गया होगा, लेकिन भीड़ थी। ऐसा नहीं है कि उसको नकारा जा सकता है पूरी तरह से। मतलब एक अभी जितनी पार्टियां हैं, छोटी छोटी पार्टियां जितनी हैं, उन सब की तुलना तुलना में भीड़ ठीक ठाक थी। जैसे आप ले लीजिए पप्पू यादव की पार्टी की रैली हो या कोई भी छोटा मोटा पार्टी का गठन होता है तो उस, उस मुकाबले में भीड़ उनकी अच्छी थी।
वीआईपी पार्टी हो।
वीआईपी पार्टी की हो तो भीड़ ठीक ठाक थी, बहुत ही ख़राब नहीं, लेकिन जितनी लोगों को अपेक्षा थी, जितना ब्रांडिंग हो रहा था, पूरा पटना बैनर पोस्टर से पाट दिया गया था, जिस तरह से अखबारों में मार्केटिंग हो रही थी, मीडिया में मार्केटिंग हो रही थी, लग रहा था कि भाई कायाकल्प हो जाएगा, लेकिन कहाँ, मतलब हाँ मुझे लगता है कि बीस पच्चीस हज़ार लोग जुटे होंगे। मतलब अगर एक आध हज़ार गाड़ी आई होगी तो मान के चलिए कि बीस पच्चीस हज़ार लोग, हज़ार गाड़ी अगर आई होगी, हज़ार गाड़ी कार आई होगी अगर पाँच हज़ार तो मान के चलिए कि पंद्रह हज़ार लोग कार से।
जी जी।
और गाड़ी अगर पाँच सौ बस आई होगी तो दस हज़ार उसमें जोड़ लीजिए, पंद्रह हज़ार।
संतोष जी।
तो वही संख्या गाड़ियों से की संख्या थी, लेकिन कोई बड़ा नेता आने की बात थी कि भाई आश्चर्यचकित हो जाइएगा कि कौन बनेगा अध्यक्ष, कौन होगा नेता, इतने बड़े बड़े लोग आएंगे, कोई तो नहीं आया। जो एक्सपायरी दवा जितने हैं, देवेंद्र प्रसाद यादव, मुनाजिर हसन, जो मतलब पूर्व लोग हैं, के पी सिन्हा, रामबली सिंह, जो जितने पूर्व हैं, जिनको रामबली चंद्रवंशी हो, मतलब जिनको भाजपा में जगह नहीं मिली, जदयू में जगह नहीं मिला, rjd में जिनको कहीं जगह नहीं मिला, वही प्रशांत किशोर पांडे के दल में आ रहे हैं, जितने एक्सपायरी लोग हैं।
के पी सिंह, रामबली चंद्रवंशी, जिन पे कई गंभीर आरोप भी लगे हैं,
और सब लोगों की एक ही मंशा है कि कम से कम मुझे उनको लोगों को लग रहा है कि प्रशांत पांडे के नाम पर उनकी मार्केटिंग हो जाएगी और जदयू rjd के लोग, भाजपा के लोग बुला लेंगे तो उधर चले जाएंगे। तो ये है। और ये देखा जाए तो इनका मार्केटिंग का जो फंडा है, आप ये टारगेट कर रहे हैं लालू नीतीश को हराने का, इनका मेन टारगेट है।
जी जी जी।
ये भाजपा की बात नहीं करते हैं, इनका मेन टारगेट है लालू और नीतीश का वोट काट करके भाजपा को जिताना।
जी संतोष जी, हम दो तीन चीज़ें आपसे समझना चाहते हैं आज की जो स्थापना अधिवेशन था jan suraaj का, उसके बारे में। जैसा कि आपने भी कहा संतोष जी की जो प्रशांत किशोर ये दावा कर रहे थे कि हम ऐसे ऐसे चेहरे को लाएंगे जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे, आश्चर्यचकित रह जाएंगे, हैरान रह जाएंगे, लेकिन आज जो उनके कार्यवाहक अध्यक्ष बनाए गए हैं, कार्यकारी अध्यक्ष जो बनाए गए हैं, उनका ऐलान किया गया। उनका नाम मनोज भारती है और आईएफएस रह चुके हैं। उन्होंने आईआईटी से पढ़ाई की है, दिल्ली आईआईटी से भी उनका नाता रहा है। इसके बाद आईएफएस बने और चार देशों में राजदूत रह चुके हैं। वो इंडिया का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। उन्हें उन्होंने कार्यकारी या कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया है। दलित समाज से आते हैं, उन्होंने ऐसी घोषणा की। लेकिन मैं पहली बार मनोज भारती का नाम सुना हूँ। आप क्या कुछ कहेंगे मनोज भारती जी के बारे में? आप क्या जानते हैं उनके बारे में?
देखिए, p k पांडे जी ने जो कहा उन्होंने तो सही कहा कि सब लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे।
ऐसा अध्यक्ष बनाएंगे कि सब लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि कहाँ से ले आए। तो सच्चाई है, कोई नाम नहीं जान रहा है, सब लोग आश्चर्यचकित हैं कि भाई कौन है ये अध्यक्ष।
आ, आ, आप भी आश्चर्यचकित हैं।
सब लोग आश्चर्यचकित हैं कि कौन अध्यक्ष है और इनसे क्या होने वाला है। जी, जो विदेश में राजदूत रहे हैं, जो आईएफएस रहे हैं, उनको राजनीति से क्या लेना देना, वो क्या करेंगे? एक्सपायर जो रिटायरमेंट के बाद आकर के वो क्या कर लेंगे? उनको तो मुझे लगता है jan suraaj पार्टी के लोग, उनके जो खास लोग हैं, जो मुनाजिर हसन है, किशोर कुमार मुन्ना है, वो भी नहीं जानते होंगे। आम लोगों की तो बात छोड़ दीजिए। प्रशांत पांडे जी कहते हैं कि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष को मतलब बिहार के किसी ज़िले में चले जाएं, कहीं भी चौराहा पे सौ लोग नहीं जानते होंगे, तो अक्सर बोलते हैं।
जी जी, अक्सर वो बोलते हैं।
तो उन्होंने तो बनाया, मुझे लगता है कि उनको ले जाएंगे तो एक भी, एक आदमी भी कहीं ज़िले में कोई पहचानने वाला नहीं होगा। तो ये तो आश्चर्यचकित करने वाली बात ही है। तो उन्होंने जैसा कहा वैसा तो कर दिखाया कि भाई ऐसा मोहरा लाया जिसको कि कोई जान पहचानता ही नहीं, कोई नाम तक नहीं जानता है। तो किस मुंह से भाजपा अध्यक्ष के बारे में बोलते थे जब उन्होंने ही ऐसा अध्यक्ष लिया।
आ, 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 आपका कहने का मतलब है कि आपको ये भरोसा है कि वो बहुत ज़्यादा कुछ मतलब कर नहीं पाएंगे, भले ही दलित समाज से हों, लेकिन दलितों में उनकी पैठ नहीं है।
हंसी आती है उनकी बातों पर। मैं तो बोल रहा हूँ ना, जब प्रशांत पांडे कुछ नहीं कर पाएंगे तो उनके अध्यक्ष क्या कर पाएंगे? देखिए, सीधा सा फंडा जान लीजिए आप कि बिहार की जो राजनीति है, चाहे देश की जो राजनीति है, देश की राजनीति अभी मोदी और एंटी मोदी है। मोदी जी के पक्ष में वोट पड़ता है और उनके खिलाफ पड़ता है, बीच में कोई इक्का दुक्का कहीं आ जाए वो टिकता नहीं। बिहार की राजनीति लालू प्रसाद और एंटी लालू, ये समीकरण है बिहार की। हाँ, वो एक रणनीति के तहत मेरी जो पत्रकारिता का जो मेरा अनुभव है, जो सूझबूझ जो मैंने अभी तक अनुभव किया है, उससे मुझे लगता है कि वो बस केवल वोट कटवा के रूप में, वो वोट कटवा के रूप में पूरा चुनाव लड़ेंगे, ऐसा ऐसा कैंडिडेट देंगे जो कि वोट काटेगा और nitish kumar और लालू प्रसाद को हराने का काम करेगा और भाजपा को जिताने का काम करेगा।
जी जी।
2005 का आपको मैं उदाहरण दे रहा हूँ, पंचानवे का भी उदाहरण दूंगा। 2005 में रामविलास पासवान जी के 30 एमएलए थे, लेकिन जब नवंबर में चुनाव हुआ तो रंजन यादव और रामविलास ने मिलकर, उनका उद्देश्य जीतना नहीं था, उनका था कि लालू को हराना है।
तो जहाँ भी कैंडिडेट उन्होंने दिया, लालू यादव rjd का कैंडिडेट यादव था तो वहाँ उन्होंने मुसलमान दिया, जहाँ मुसलमान था वहाँ उन्होंने यादव दिया। मतलब ऐसे ऐसे कैंडिडेट दिए जो कि वोट काटने का काम करता है। तो उन्होंने वोट कटवाने का काम किया और उसके बाद नीतीश जी सत्ता में आए। इसी प्रकार पंचानवे में था आनंद मोहन। कहने को आनंद मोहन भाई लालू प्रसाद के खिलाफ लड़ रहे थे, लेकिन पंचानवे का चुनाव में आनंद मोहन वोट कटवा की भूमिका में थे। वो जहाँ जाते थे लालू प्रसाद को गाली देते थे, इसको इतना अपमान बोलते थे। जहाँ rjd की स्थिति खराब होती थी वहाँ लालू प्रसाद उनको बोलते थे, वो जाके भाषण देते थे, पूरा पिछड़ी पिछड़ी जाति का वोट और यादव समाज का वोट गोलबंद हो जाता था। और लालू प्रसाद पंचानवे में पूर्ण बहुमत से चुनाव जीते थे। वही एक बार वो चुनाव जीते फुल मेजोरिटी से।
जी जी।
तो ये होता है। आप पप्पू यादव को देखिए, पहले पिछले चुनाव में वो हर जगह कैंडिडेट दिया, हेलीकॉप्टर से प्रचार करने लगे, लोगों भांडा फूट गया पहले ही कि तो वोट कटवा के रूप में आए, तो लोगों ने वोट नहीं दिया तो वो सफल नहीं हो सके। मायावती यूपी में, बिहार में कैंडिडेट देती है वोट कटवा की भूमिका में। ओवैसी ओवैसी पिछले बार वोट कटवा की भूमिका में निभाए थे, लोग समझ नहीं पा रहे, जिसके कारण से इंडिया गठबंधन की सरकार नहीं बन पाई। करीब 25 जगह से वोट काट लिया, 25 एमएलए उन्होंने हराने का काम किया। पिछले बार चिराग पासवान को ले लीजिए, चिराग पासवान ने वोट कटवा की भूमिका निभाया, भाजपा का बी टीम थे चिराग पासवान, भाजपा के बी टीम थे ओवैसी। तो एक तरफ चिराग पासवान जदयू को हराने का काम कर रहे किया और ओवैसी, upendra kushwaha ये लोग, मायावती ये लोग rjd को हराने का काम किए।
बिल्कुल। संतोष जी, आप ये बातें लगातार कहते रहे हैं, जब भी हम लोग डिस्कशन खास करके प्रशांत किशोर के मसले पे करते हैं, उनके मुद्दे पे करते हैं, तो ये बातें आती ही है, आप दोहराते हैं इसे। एक बात और मैं जानना चाहता हूँ कि जैसे आपने कार्यकारी अध्यक्ष के बारे में बताया कि वो कुछ नहीं कर पाएंगे, प्रशांत किशोर जी की आज की जो रैली थी या कहें कि स्थापना अधिवेशन था, उसमें जो लोग आए, तो मैंने यही आकलन किया कि ज़्यादातर जो लोग थे गरीब गुरबे लोग थे और उन्हें देखकर यही लग रहा था कि लोअर लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं और वो अपने पूरे बच्चे और जो बुजुर्ग होते हैं उनके साथ महिलाएं की संख्या ज़्यादा थी, वो सब मतलब आए। तो आपका अनुमान क्या है कि जो किस वर्ग के लोग आए?
देखिए देखिए कोई भी रैली होती है ना तो उसमें 75% गरीब गुरबे ही आते हैं, कोई कोई भी रैली हो।
जो गांव में गरीब हैं, जिनको पटना आने के लिए पैसे नहीं है, जिनको खाने के लिए पैसे नहीं है, मतलब आप फिफ्टी परसेंट वैसे ही लोग आते हैं रैली में। गांव में चलो चलो, जो गांव का जो नेता होता है उन लोग को लालच देता है कि तुमको सौ सौ रुपया मिलेगा। गांव में सौ रुपया का आज भी बहुत महत्व है। सौ रुपया मिलता है तो लोग सौ रुपया के लिए कहीं भी चले जाते हैं। तो आप देखते होंगे अभी बाढ़ का समय है, एक पचास रुपये का तिरपाल लेने के लिए पाँच पाँच सौ लोग लाइन में लगे रहते हैं। तो ग्रामीण क्षेत्रों की स्थिति बहुत ही भयावह है। और अभी जो भी लोग आए हैं, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र के लोग जो किनारे, सड़क किनारे थे, उन लोग को गाड़ी दिया गया, खाना दिया गया, पैकेट खाना का दिया गया, चलो खाना मिलेगा, तो आ गए लोग। मैक्सिमम वैसे ही लोग आए थे। आप कोई भी रैली देखिएगा तो क्या आप टाई और सूट बूट लगाकर किसी को देखते हैं क्या रैली में? हाँ, मोदी जी की रैली में टाई और सूट बूट वाले जाते हैं, वो आरएसएस के लोग रहते हैं।
नहीं, जो हम ये सोच रहे थे, ये आकलन था कि भाई जो फॉरवर्ड क्लास है उस वर्ग से भी बड़ी संख्या में लोग जो है jan suraaj की स्थापना रैली में आएंगे, लेकिन ऐसा दिखा नहीं।
देखिए, कोई भी रैली होती है, कोई भी कार्यक्रम होता है, तो जो समर्थक होते हैं वो सबसे पहले आगे बैठते हैं, जो उनके कट्टर जो माने जाते हैं, जो कैडर माने जाते हैं, तो वो आगे बैठते हैं और सब कुर्सी खाली नहीं रहती है रैली में। कोई भी रैली आप देखिएगा, मतलब छोटा से छोटा रैली भी देखिएगा, वहाँ कुर्सी खाली नहीं रहेगी, क्योंकि सब कैडर जो रहते हैं वो लास्ट तक रहते हैं।
जी जी।
और यहाँ देखिए आपकी प्रशांत किशोर का भाषण हो रहा है और उनके नज़दीक की कुर्सी, सारी कुर्सी खाली हुई है, घेरा के अंदर और घेरा के बाहर वो भी कुर्सी खाली है। मतलब आप जान लीजिए कि उनके कैड ना तो कैडर है ना उनके समर्थक हैं, सारे भाड़े के लोग हैं आए हुए, जो आए सुबह सुबह आ गए और फिर प्रशांत पांडे का भाषण सुनने तक लोग नहीं रुके और कुर्सी खाली हो गई। इसी से अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि क्या स्थिति है। और जहाँ तक सवर्णों की बात है तो मुझे नहीं लगता है कि सवर्ण समाज इतना बेवकूफ़ होगा कि वो अपना वोट बर्बाद करेगा। वो लोगों को चढ़ा देगा, पिछले दलितों को माहौल बना देगा कि नहीं सब प्रशांत पांडे को, प्रशांत पांडे को, कि चूंकि rjd और उसका वोट कटे, अपर कास्ट का वोट जो है वो भाजपा को मिलेगा ही मिलेगा, उसमें कोई if but नहीं है। हाँ, जदयू का जहाँ कैंडिडेट रहेगा वहाँ अपर कास्ट का वोट जदयू को नहीं मिल करके प्रशांत पांडे को मिलेगा। तो स्थिति आपने खुद देखा है कि कार्यक्रम में कुर्सियां खाली है, हजारों के तादाद में कुर्सियां खाली है, तो भीड़ कहाँ है? वो तो भाड़े की भीड़ है जो आई, गाड़ी में आई, बस पटना घूमी, दो घंटा तीन घंटा और चल दिया। जब प्रशांत किशोर पांडे का भाषण चल रहा है तो लोग खाली पड़े हैं, वेटनरी कॉलेज खाली है, कुर्सियां खाली है, उनका भाषण चल रहा है। तो इससे दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति क्या हो सकती है?
पैसे के बल पर कोई आंदोलन नहीं हो सकता, पैसे के बल पर बदलाव नहीं आ सकता। पैसे के बल पर आप वोट काट सकते हैं, लोगों को बरगला सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं, अपना चेहरा चमका सकते हैं, लेकिन जन स्वराज नहीं ला सकते।
बिल्कुल, तो प्रशांत किशोर के दावे कम से कम यहाँ पे खोखले निकले, क्योंकि जो वेटनरी कॉलेज ग्राउंड है वो खाली रह गया उनके लाख दावों के बावजूद। बड़ी संख्या में कुर्सियाँ खाली, आप देख सकते हैं कि किस तरह से कुर्सियाँ खाली हैं। और जब वो भाषण दे रहे थे तब भी वही स्थिति थी। हालांकि जिस कैमरे से उनकी टीम लाइव कर रही थी उसके जरिए भीड़ ज़रूर दिखाई जा रही थी, लेकिन मीडिया वालों ने भी वहाँ की सच्चाई कैद की। और आप देख सकते हैं, मैं जो आपको तस्वीरें दिखा रहा हूँ वो किस तरह से उनके दावे की पोल खोल रही है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण सुझाव और विचार ज़रूर दें। धन्यवाद।